ज़्यादा पुराने कपड़े हो जाते हैं तो समझ में नहीं आता है कि उनका हम क्या करें। जैसे बनियाइन हो गया, चादरें हो गई, पैंट हो गए, शर्ट हो गई, ये पुरानी शॉल हो गई, कि इन सब का हम क्या करें।
Hi everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, फ़ायदा होने वाला है तो वीडियो स्किप मत करिएगा और लास्ट तक देखिएगा। और हाँ, जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करिए, क्योंकि इस तरह के कंटेंट मेरे चैनल पे आते रहते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं।
मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि मैं जो पुरानी जो चीज़ें हो जाती हैं उनको मैं कैसे रीयूज करती हूँ और उसका मैं क्या करती हूँ। जैसे ये बनियाइन बनियाइन पुरानी हो गई है तो इसको मैं कटिंग करके ये जो है डस्टिंग का काम करती हूँ। जैसे बेड हो गया, ये मैंने पहले से कट करके रखा हुआ था बनियाइन, तो ये बेड वगैरह पोंछने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, क्योंकि कॉटन के कपड़े होते हैं जो बेड वगैरह को पोंछने के लिए, कुछ भी हो गया, टीवी यूनिट को पोंछने के लिए काफ़ी जो है ये हेल्पफुल होता है, क्योंकि कॉटन कपड़े ऐसे होते हैं जो हमें हमेशा ज़रूरत पड़ता है। तो इस तरह से हम अपने क्लीनिंग में अपने जो बनियाइन होती है उसको हम रीयूज कर सकते हैं। ये पैंट शर्ट की अगर मैं बात करूं तो पैंट शर्ट अगर अच्छे हालत में रहते हैं तो मैं ये किसी को डोनेट कर देती हूँ, जो ताकि दूसरे के भी आ, काम में आ जाए। तो या फिर जब नहीं कुछ कटे फिटे रहते हैं तो मैंने ये देखिए यहाँ पे ये दो आ, मैंने पैंट कट करके रखे हैं। इसको मुझे जो है थैला बनाना है तो बहुत ही अच्छे जो है इसके थैले बन जाएंगे। अभी मैंने इसकी स्टिचिंग नहीं करवाई है, इसको करवाना है। तो इस तरह से जो पैंट वगैरह होते हैं मैं इसको रीयूज कर लेती हूँ। ये कि ब्लैक में है तो ये मुझे दोनों स्टिचिंग करवानी है, तो हो जाएगी तो मैं इसको अपने घर के कामों में इस्तेमाल करूँगी। तो इस तरह से जो है मैं पैंट शर्ट का यूज करती हूँ। और इसी तरह से ये चादरें हो गई, तो चादरें जब कट कट जाती हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं मेरी चादर ये कटी हुई है। तो इसको मैं क्या करती हूँ कि अपने बेड के नीचे, जो हमारा बेड होता है, जो हमारे गद्दे होते हैं, उसके नीचे मैं बिछाती हूँ। तो यहाँ पे मैं दिखाती हूँ आपको कि मैं इस तरह से जो है, जो पुरानी चादरें हो जाती हैं गद्दे के नीचे जो है डाल देती हूँ, तो वो काफ़ी सेफ रहते हैं। इस तरह से भी मेरी एक पुरानी जो बेडशीट है उसको मैंने गद्दे के नीचे डाल दिया है, ताकि ये जो मेरा कवर है वो ख़राब ना हो और अच्छे से सेफ रहता है। तो डबल बेड की चादरों वगैरह का मैं इस तरह से ही यूज करती हूँ और काफ़ी जो है ये सुरक्षित रहता है।
तो इस तरह से फिर हमारा जो बेड है, गद्दे हैं, वो काफ़ी सुरक्षित हो जाते हैं। एक दे देख सकते हैं, मेरी एक नाइटी पड़ी हुई थी जो मैं पहनती थी कॉटन की, जो मेरी नाइटी थी तो उसको मैंने कट करके ये अपने बॉक्स पे डाला है और इस तरह से काफ़ी अच्छा भी है, कॉटन का भी है तो जो बॉक्स में है जो स्क्रैच नहीं पड़ेंगे और बॉक्स जो हमारा वो सेफ़ रहेगा। तो जो मैक्सी वगैरह के, जो कॉटन वगैरह के जो कपड़े होते हैं तो इस तरह से आप उसको रीयूज कर सकते हैं और काफ़ी ये अच्छा होता है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे अपने जो भी मेरी नाइटी होती है तो इस तरह से मैं अपने बॉक्स वगैरह पे डाल देती हूँ तो काफ़ी अच्छा हो जाता है और ये जो बॉक्स जो हमारा है वो सेफ़ हो जाता है। तो इस तरह से आप भी अपना कुछ कर सकते हैं। और ये जो चादर है, इस तरह से आप चाहें तो जो बड़ा बॉक्स होता है आपका, जो आप अपने बॉक्स पे कवर लगाए रहते हैं तो उस कवर पे, बॉक्स पे आप इसको फोल्ड करके डाल सकते हैं तो आपका जो बड़ा बॉक्स है वो भी सेफ़ रहेगा। क्योंकि इस तरह की जो चादरें होती हैं वो ख़राब नहीं होती हैं जल्दी से। ये मैंने ऑनलाइन मंगाया था ये चार का, पाँच का सेट था तो कुछ वो हो गए हैं और इसी तरह से मैं पुरानी चादरों का इसको यूज़ करती हूँ। अब रही बात ये शॉर्ट की, अगर इस तरह के शॉर्ट ख़राब हो जाते हैं तो इसको भी या या तो अगर सही है तो यहाँ से इसको कट करके मैं कुशन कवर वगैरह भी इसका बना देती हूँ। अगर कॉटन के हैं तो यहाँ से जो है ये यहाँ से कट करके ये दिख रहा है आपको, यहाँ से कट करके ये पे मैं कुशन कवर वगैरह इसका मैं बना देती हूँ। तो काफ़ी अच्छा हो जाता है और जो हमारे कपड़े हैं रीयूज होता, हो जाते हैं या किसी को डोनेट वगैरह कर सकते हैं। और अगर इस तरह की कोई शॉल अगर आपके यहाँ है, ये मेरी पुरानी शॉल है तो हालाँकि ये छोटी हो गई है, इसको मुझे फेंकने का मन नहीं किया, काफ़ी अच्छा है इसका जो डिज़ाइन वगैरह देख सकते हैं। तो इसको मैं as a sofa cover use करूँगी, मैं आपको इसको दिखाती हूँ। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ये जो शॉल है इस तरह से आप सोफ़ा कवर के तौर पे यूज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा, काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह से कर देने से। और इस साइड से अच्छी तरह से साइड से आप इस तरह से कर सकते हैं ताकि ये अच्छे से अपना कवर हो जाए। ध्यान से स्लोली करना है, आसानी से ये हो जाएगा। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये जो सोफा कवर जो है शॉल का बन के तैयार हो गया है। लुक एट this.
इस तरह से आप शॉल का जो है रीयूज कर सकते हैं। आप अपने शॉल का इस तरह से रीयूज कर सकते हैं। देख सकते हैं कितना जो है ये अच्छा दिख रहा है। तो इस तरह से देखिए कितना ये बॉर्डर जो है इसका ये कितना अच्छा लग रहा है और इस तरह से जो हमारा सोफ़ा कवर भी है इस तरह से हो गया है। तो इस तरह से आप अपने पुराने कपड़ों, शॉल को रीयूज कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि ये जो है कंटेंट आप लोग को काफ़ी हेल्प मिला होगा और इस तरह से आप अपने जो हैं पुराने कपड़ों को रीयूज कर सकते हैं। और कुछ भी पसंद आया होगा तो अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर करिए। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. हाँ, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Bye bye and take care, love you all.